पूरे देश में प्राण प्रतिष्ठा की तैयारी जोरों पर है। देखा जाए तो पूरे देश का माहौल इस वक्त राममय हो चुका है, लेकिन इस पर सियासी बयानबाजी भी लगातार हो रही है। हर दिन राम और अयोध्या को लेकर कोई ना कोई नया विवादित बयान सामने आ रहा है और इसी कड़ी में अब एक कांग्रेसी नेता का नया बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि राम मंदिर में एक तंबू के नीचे दो गुड़िया रख दी गई और उसे भगवान राम बना दिया गया। देखा जाए तो इस बयान पर अब सियासी बवाल भी शुरू हो चुका है। भारतीय जनता पार्टी की बात बात करें तो बीजेपी इसका विरोध कर रही है, लेकिन इस वक्त मैं अयोध्या में हूं, धर्मपथ पर हूं और जो तमाम धर्माचार्य हैं इस वक्त मेरे साथ जुड़े हुए हैं और जिस तरीके से बयानबाजी हो रही है, राजनीति हो रही है प्राण प्रतिष्ठा से पहले, उसे लेकर ये लोग क्या सोचते हैं, उनसे सीधे बातचीत करते हैं। कांग्रेस के एक मंत्री हैं कर्नाटका के, उन्होंने कहा कि जो आ, प्रतिमा रखी गई, यानी कि रामलला की जो प्रतिमा अभी मौजूद है परिसर में, अस्थायी परिसर में, मंदिर में, तो वो प्रतिमा को उन्होंने कहा कि इसको बीजेपी के लोगों ने रख दिया और इसको भगवान राम का दर्जा दे दिया।
अच्छा, अरे महाराज, बहुत साफ शब्दों में कहना चाहेंगे, राम के अस्तित्व पर सवाल उठाने वाली पार्टी से आप अपेक्षा क्या करते हैं? पहली बात, शंकराचार्य के कंधों पर रख करके जो आज बंदूक चला रहे हैं, उन्हीं सरकार के शासन मात्र में ही शंकराचार्य को जेल में डाला गया था, उनसे आप क्या अपेक्षा रखते हैं? तो मैं एक ही बात कहना चाहूंगा कि सनातन धर्म के प्रभुत्व के गरिमा के नींव को, स्तंभ को मजबूत करने वाले सनातनी, और आपने जिनके ऊपर सवाल उठाया है वो साधारण नहीं है। चर अचर चराचर संपूर्ण ब्रह्मांड की सत्ता को अपने अंदर समाहित रखने वाले वो परमाध्यक्ष पूर्ण ब्रह्म परमात्मा परमेश्वर अखिलेश्वर जगत नियंता अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक कर्तुम अकर्तुम सर्वदा कर्तुम सर्व सामर्थ्यवान कौशल्या आह्लाद करता मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के बारे में सवाल उठा रहे हो महाराज। दो सौ सीटों पर लड़ रहे थे, अस्तित्व की बात इन्होंने की, महाराज बीस में सिमट गए। अगर आगे ये राम पर सवाल उठाएंगे तो इन जैसे पार्टियों का सत्यानाश हो जाएगा।
आपको क्या लगता है महाराज कि आखिर ऐसी जो बयानबाजी है, ऐसे बयान क्यों दिए जा रहे हैं? क्या एक खास वोट बैंक को आकर्षित करने के लिए, प्रभावित करने के लिए?
ए महाराज, हम बहुत पहले से बताते थे, पचहत्तर हमारा है, पच्चीस में बंटवारा है, वो पच्चीस परसेंट ये साधन है, पचहत्तर तो इनका है ही नहीं, पचहत्तर तो इनका है ही नहीं, वो क्लियर है, सब राममय है। क्योंकि हिंदुओं ने एक बात कह दी महाराज, जो हिंदू हित की बात करेगा वही देश पर राज करेगा, वही देश पर राज कहेगा और उसी से हिंदुओं का साथ रहेगा। और बाकी ये बता रहे हैं, ये आज दम भर रहे हैं। मुझे आप एक बात बताइए, लोकतंत्र के चौथे स्तंभ में अगर आप सवाल करते हैं तो कुछ जवाब भी देखिए। कितनी बार मोतीलाल नेहरू अयोध्या आए, कितनी बार जवाहरलाल नेहरू अयोध्या आए, कितनी बार इंदिरा गांधी आई, कितनी बार सोनिया गांधी आई, कितनी बार प्रियंका गांधी, कितनी बार राहुल गांधी, आ हा हा, कितनी बार पूछ रहा हूं मैं, कितनी बार वो आई हैं अयोध्या।
प्रियंका गांधी आ चुकी हैं।
तो महाराज ये समझ लीजिए, इनको दिक्कत मैं नहीं बोलता, हमारे सनातनी नहीं बोलते, सनातनी धर्माचार्य नहीं बोलते, बोलना इसलिए पड़ रहा है। अगर ये सिर्फ भाजपा को टारगेट करते हम नहीं बोलते, ये मोदी जी को टारगेट करते हम नहीं बोलते, लेकिन महाराज ये पार्टी को टारगेट करते करते धर्म को टारगेट कर रहे हैं, और जो धर्म को टारगेट करेगा महाराज वो सीधा रेला जाएगा। ये जान लीजिए, वो चाहे पार्टी हो और चाहे विपक्ष हो, क्योंकि राम हमारी आस्था के केंद्र हैं, कृष्ण हमारी आस्था के केंद्र हैं। और एक बात जान लीजिए, ये क्यों टारगेट कर रहे हैं, बहुत सही से आपको बताता हूं विधिवत तरीके से। जिनके दिमाग में उमर शेख, बाबर, हुमायूं, अकबर, शाहजहां, जहांगीर, औरंगजेब, बहादुर शाह जफर, मीर बाकी, मीर कासिम, सिराजुद्दौला, तैमूर लंग, मोहम्मद गौरी, मोहम्मद बिन कासिम, नादिर शाह, महमूद गजनी, मोहम्मद बिन तुगलक की विचारधारा पल रही होगी, आपको लगता है वो राम के बारे में जानेंगे? और जो टारगेट कर रहे हैं उन्होंने ना वेद पढ़ा, ना शास्त्र पढ़ा, ना पुराण पढ़ा, ना इतिहास पढ़ा, ना विज्ञान पढ़ा, ना साहित्य पढ़ा, ना रामचरितमानस पढ़ा, ना भगवत गीता पढ़ा। वो राम के बारे में जानना चाहते हैं, तो राम के बारे में अगर जानना है तो पहले राम को मानना पड़ेगा। जब जानोगे तब मानोगे, और अगर जानकर मान जाओगे, अगर जानकर मान जाओगे, सुन लो महाराज, तो मानव कहलाओगे, और अगर तब भी नहीं मानोगे तो माँ काटो चट्ट से दा लगाओ, दानव की श्रेणी में पहुंच जाओगे।
पहले कांग्रेस पार्टी ने यहां पर आने से मना किया प्राण प्रतिष्ठा के आयोजन में, चूंकि सोनिया गांधी और जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उनको निमंत्रण भेजा गया था, लेकिन ये कहा गया कि ये बीजेपी का कार्यक्रम है, इसलिए कोई भी कांग्रेसी नेता यहाँ पर नहीं आएगा। हालांकि दो दिन पहले कांग्रेस का एक डेलीगेशन यहाँ पर आया था, जिसमें यूपी कांग्रेस के, जी हाँ,
क्यों आया? जब आप राम जी के अस्तित्व पर खड़ा कर रहे हैं, प्रश्न चिन्ह उठा रहे हैं, आपने याचिका दायर करने की बात कही, तमाम
तो राम देखिए किसी एक के थोड़े ना है,
राम एक के नहीं है, वही तो हम लोग समझाना चाहते हैं। राम के सब हो जाओ ना, राम को जब सब आप हो जाओगे तो सारे राम के जितने भक्त हैं आपके भी हो जाएंगे। आप राम जी के अस्तित्व पर प्रश्न चिन्ह लगाते हो, वो लोग डेलीगेशन जो आई थी आप उनकी दुर्दशा देखे, वो राम के भक्त बनकर आए होते अयोध्यावासी फूल बरसाते। आप देखिए अयोध्या में जो लोग पैदल चल के आ रहे हैं, जो साइकिल से आ रहे हैं, लोग उन पर हम लोग फूल बरसा रहे हैं। हर एक अयोध्या के मठ मंदिरों में निःशुल्क भोजन और फ्री रहने की व्यवस्था की गई है, लेकिन कांग्रेस का झंडा लेकर आने वालों का स्वागत अयोध्या में नहीं होगा। अभी तक अभी तक सुनिए, अभी तक हिंदू सोया था, अभी तक किसी को कोई भी हमारे सनातन धर्म को गाली दे देता था, राम जी के ऊपर अपशब्द कह देता था, सनातन धर्म कीड़ा मकोड़ा क्या क्या लोग नहीं कहे और हम लोगों ने सहा, लेकिन 22 जनवरी के बाद कोई सहने वाला नहीं है। हिंदू जग चुका है और जिस दिन हिंदू थोड़ा सा भी, अभी तो हल्की जगी है ना, जब अभी तो नींद खुली हिंदुओं की, जिस दिन जग करके बैठ जाएंगे, खड़े हो जाएंगे, उस दिन कहाँ जाएंगे, वहाँ तो कोई झंडा उठाने वाला भी नहीं बचेगा। हमें देखिए, हमें राजनीति से मतलब नहीं, हम अयोध्यावासी स्वागत कर, राजनीति तो हो, हो ही रही है, लेकिन वो लोग वही कर रहे हैं राजनीति।
लेकिन राजनीति तो हो रही है ना
देखिए आप, मैं एक बात निवेदन कर रहा हूँ, एक बात निवेदन, आज बाईस जो बाईस जनवरी की बात है, मैं अपने हनुमान जी से और अपने रामलला से प्रार्थना करूंगा कि सबको सद्बुद्धि हो। और एक चीज, अब तो एक बात जो याचिकादार की बात कही ना, तो गोस्वामी जी ने चौपाई लिखी है कि होई ही सोई जो राम रचि राखा, आ को करी तरक बढ़ावन साखा। अब तो वही होगा, अब तो वही होगा जो मेरे राम जी पहले से रच कर रखे थे। 22 जनवरी का जो दिन था, एक नहीं 100 याचिका दायर करवा दे, कोई फर्क नहीं पड़ता।
देखिए, इसमें किसी एक पार्टी का जिक्र करना उचित नहीं होगा, तमाम पार्टियां शामिल हैं और उनके नेताओं के द्वारा लगातार बयानबाजी हो रही है। आपको लगता है कि जो घटनाक्रम अभी चल रहा है इस वक्त, आने वाले समय में अगले चुनाव को ये प्रभावित करेगा?
देखिए, आस्था के विषय में बयानबाजी नहीं होनी चाहिए। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम सभी के हैं, ऐसा नहीं कि वो उनके भी नहीं हैं, उनके भी हैं, लेकिन चूंकि राजनीति से लोगों को लेना देना है, इसलिए वो राजनीतिक बयानबाजी कर रहे हैं, जो कि निंदनीय है। इस तरह की बयानबाजी नहीं होनी चाहिए। लेकिन मेरी एक मांग साथ में और जुड़ती है, जो है गौ हत्या बंद होनी चाहिए। मैं किसान देवता मंदिर का किसान पीठाधीश्वर शैलेंद्र योगीराज सरकार, विश्व का एकलौता किसान देवता मंदिर है। मैं चाहता हूँ गौ हत्या रुकनी चाहिए और गौ माता को राष्ट्र माता घोषित कर दिया जाए। अगर मोदी जी यही और कर देते हैं तो सोने में सुहागा हो जाएगा।
गौ हत्या रोकनी चाहिए, बहुत बड़ी अच्छा अच्छी बात है, हम लोग सभी चाहते हैं गौ हत्या रुके, लेकिन इसके लिए केवल मोदी योगी के रोकने से नहीं रुकने वाला है ये। हम देखते हैं हर गांव से दो चार गाड़ी डेली जाती है लोड कर कर, ठीक है। हमने अपना पहला कदम उठा दिया, हम साठ आदमी को लेकर थाने पे गए थे अपने जिला में, अपने अपने यहाँ, ठीक है।
ठीक है, बिल्कुल आपकी बात आ गई, इस मुद्दे पर भी हम चर्चा करेंगे।
एक मिनट सर, एक मिनट बोल दे दीजिए, ठीक है। और हमारे यहाँ से चार जो गाड़ी डेली जाती थी वो आज के डेट में बंद है, एक भी गाड़ी नहीं जा रही है। आ, इसी तरह से अगर हर कस्बे में चालू कर दिया जाए सिस्टम, कोई नहीं जाएगा। हाँ, काटने खाने के लिए बहुत कुछ है सर, एक मिनट, काटने खाने के लिए बहुत कुछ है।
ठीक है जी, बिल्कुल। एक सवाल आपसे ये भी है कि जो घटनाक्रम या जो राजनीति इस वक्त चल रही है, चूंकि आप लोग धर्माचार्य हैं और देखा जाए तो राम और अयोध्या पर राजनीति कोई नई नहीं है, मंदिर आंदोलन के समय राजनीति अपने चरम पर थी, लेकिन इस वक्त जो राजनीति चल रही है, जो बयानबाजी है, जो घटनाक्रम चल रहा है, आपको क्या लगता है कि अगले चुनाव को ये घटनाक्रम घटनाक्रम कितना प्रभावित करने वाला है?
अगला का चुनाव मतलब कौन सा चुनाव?
लोकसभा चुनाव।
हाँ, लोकसभा चुनाव कौन से, मतलब ये 2024 24 की बात मत कीजिए, यहाँ बिल्कुल करबे मत कीजिए।
जी
24 यहाँ क्लियर है, 29 भी क्लियर है, उसके आगे कुछ बात कर सकते हैं तो बताओ। भारतीय जनता पार्टी का 24 की बतिये मत कीजिए, ये मैं नहीं कह रहा हूं, आप किसी से पूछिए। 24 यहाँ क्लियर है और 29 में जो है बाबा बैठेंगे वहां। मगर मोदी जी नहीं रहेंगे सत्ता में या संन्यास लेते हैं तो 29 में बाबा भी बैठे हैं। और महाराज एक बात और बता दूं इन लोगों को, महाराज कुछ लोग कहते थे मोदी जी चाय वाले चाय वाले चाय वाले चाय वाले, अरे महाराज चाय वाला तुमसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। अगर 29 में सनातनियों ने गाय वाले को बैठा दिया तो झेल नहीं पाओगे।
ये जान लो। और सुनो महाराज, मोदी जी तो चाय पिलाते थे, गोरखपुर वाले बाबा सीधा काढ़ा पिलाएंगे, काढ़ा पिलाएंगे, ये जान लो। एक ही बात है, जो हिंदू हित की बात करेगा वही देश पर राज करेगा, क्योंकि अब कालनेमी की विचारधारा नहीं चलेगी।
वही देश पर
बहुत छल लिए हो कांग्रेस ने नहीं, मैं सिर्फ एक पार्टी को नहीं कहूंगा, सपा के शासनकाल में कार सेवकों के ऊपर धड़ाधड़ गोलियां चलवाई गई। क्यों चलवाई गई बताइए, क्यों चलवाए भाई?
क्योंकि उनका कहना था कि लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना बहुत जरूरी।
कल्याण सिंह जी के समय लॉ एंड ऑर्डर नहीं था, कल्याण सिंह जी के समय लॉ एंड ऑर्डर नहीं था क्या? योगी आदित्यनाथ जी के समय में लॉ एंड ऑर्डर नहीं था क्या? अन्य नेताओं के समय लॉ एंड ऑर्डर नहीं था क्या? एक बात बताइए मुझे, इनसे जुड़े जितने भी लोग होते हैं, उन्नीस सौ चौरासी में अगर देखा जाए एक शुरुआत की गई थी, फिर सोमनाथ से लेकर के अयोध्या तक की रथ यात्रा निकाली गई। बिहार में जिन्होंने रोका वो भी इनसे संबंधित थे। तो एक बात जान लीजिए महाराज, जिन्होंने राम के अस्तित्व पर सवाल उठाया दो सौ पे लड़ रहे थे, बीस पर आ गए। दूसरी बात, जिन्होंने राम की रथ यात्रा को रोका जेल में चक्की पीस रहे हैं। और जिन्होंने कार सेवकों पर धड़ाधड़ गोलियां चलवाई, उनकी अंततः क्या स्थिति हुई वो सोचा जा सकता है, समझा जा सकता है। बस यही जान लो महाराज कि भगवा है जो मैंने पहन रखा, धारण कर रखा, इस पर आप मत उंगली उठाओ। और भगवा पर अगर उंगली उठाओगे तो महाराज स्थिति क्या होगी, ज्यादा नहीं बताना है। अरे हम क्या बताएं महाराज, साथ में है, छोटे भाई हैं, ये बहुत बता देंगे भगवा के बारे में।
आपने भगवा की बात कही तो स्वामी प्रसाद मौर्य को जानते ही होंगे आप, सपा के राष्ट्रीय महासचिव हैं। उन्होंने कुछ समय पहले कहा था कि भगवा में कुछ आतंकवादी छुपे हैं जो भगवा चोला पहनकर देश विरोधी काम करते हैं, समाज विरोधी काम करते हैं।
स्वामी प्रसाद मौर्य, स्वामी प्रसाद मौर्य वही है जो दुर्मुख राक्षस की तरह दिखता है, निशाचर की तरह, और इतना बड़ा, इतना बड़ा मुंह है, ठीक है। और स्वामी प्रसाद मौर्य को किसी ने संवैधानिक रूप से जूता भी मारा था, शायद आकाश सैनी नाम का कोई लड़का था। तो स्वामी प्रसाद के लिए कहना है कि अपने से ज्येष्ठ को प्रणाम करो बार बार, अनुज को खूब आशीर्वाद देना चाहिए और खेत खलिहान की बढ़े ना यदि पैदावार यूरिया के साथ साथ खाद देना चाहिए। और आकाश सैनी जैसे सनातनी भाइयों के, आकाश सैनी जैसे सनातनी भाइयों के अंदर जो हिम्मत है दाद देना चाहिए और स्वामी प्रसाद जैसे राम के विरोधियों को बार बार जूते का प्रसाद देना चाहिए। महाराज, महाराज भगवा, भगवा पे
अब शब्दों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि जी
देखिए अब मैं आपको बता दूं, किसी के लिए भी देखिए मैं एक ही बात कहना चाहता हूं, सठम साठ्यम समाचरित। और भाई सत्य को सत्य, यथार्थ को यथार्थ कहा जाएगा। भाषा मर्यादित होगी, शब्द संवैधानिक होंगे, लेकिन रेलाई तो सनातनी होगी ना, ये तो जारी रहेगी ना। किसी का अपमान नहीं है, लेकिन सनातन द्रोहियों का अयोध्या में सम्मान नहीं है, अयोध्या में सम्मान नहीं है।
संवैधानिक रूप से भी कहा जाता है, संवैधानिक रूप से भी कहा जाता है कि सुनो पापियों, सुनो पापियों, भगवा पे यदि आंख उठाने आओगे तो भगवा ध्वज का तेज देख तुम स्वयं भस्म हो जाओगे। और सुनो सभी जलने वालों, ये देश नहीं बटने वाला, क्योंकि भारत का हर हिंदू है हिंदुस्तान का रखवाला। और बहुत चले लेकर पुस्तक, बहुत चले लेकर पुस्तक, अब निकलेंगे लेकर भाला, दिखलाएगा हर हिंदू अब सीना छप्पन इंची वाला। क्या बात करते हैं महाराज, संवैधानिक रूप से।
देखिए, इस वक्त मैं धर्मपथ पर हूं और यहाँ के जो तमाम धर्माचार्य हैं, धर्माचार्यों के साथ साथ आम लोगों की भी हमने राय सुनी, जानी कि आखिर वे क्या सोचते हैं जब सुनते हैं कि राम को कोई मांसाहारी बता रहा है, कोई राम पर कटाक्ष करता है, अयोध्या को लेकर बयानबाजी करता है, तो उनका क्या रिएक्शन होता है, उनकी क्या प्रतिक्रिया होती है। हालांकि ये सच है कि प्राण प्रतिष्ठा की तारीख जैसे जैसे पास आ रही है, नजदीक आ रही है, इस पर सियासी बयानबाजी और ज्यादा तेज हो रही है। Video journalist video journalist Saiful Hasan के साथ Avinash Singh, news nation, Ayodhya. Video journalist Saiful Hasan के साथ Avinash Singh, news state, Ayodhya.